बिलगरिट कहते हैं आप जिन्दगी में कितने भी पढ़े लिखे क्यों ना हो अगर आप अपने माइंड को कांसेंट्रेट नहीं कर सकते तो आप जिन्दगी में सफल नहीं हो सकते कहने का मतलब सीधा सा है चाहे आप कितने भी बड़े योगवान क्यों ना हो अगर अपने माइंड को एकाग रिचित नहीं कर सकते तो आप महान नहीं बन पाओगे आपके जिंदगी के सबसे आसंतुष्ट गरहाग आपको सबसे बड़ी सीख सिखाते हैं अगर जिन्दगे में जो आपसे आरसंतुस्ट है मतलब आप उससे बहुत कुछ सीज़ सकते हो उसे पूछो रीजन क्या है आप उससे आरसंतुस्ट हो साथ वो आपके अंदर और भी बड़ी क्वाल्टियां देखना चाहता है जो आम इंसान अभी नहीं देख पा रहे हैं इसलिए वो आपसे आरसंतुस्ट है उसकी परसंसा करो और उनके प्रशनों को जानो और आगे बढ़ो सबहलता की रास्ते को वो आसान बना देगा बिलगरेट कहते हैं जिन्दगे में अपनी तुलना किसी से मत करो अगर आप एसा करते हो तो मतलब खुद की बिज़दी करते हो बिल्कुल सही अगर आप जिन्दगे में अपनी तुलना किसी और इनसान से करते हो तो मतलब आप अपना गला काट रहे हो कुद्रत ने हमें अनमोल बनाया है हमारे जैसा इस धर्ती पर कोई नहीं है भगवान के बनाया कर्ष्मे कोई इज़्जत क्यों नहीं कर रहे है हमारे जैसा इस धर्ती पर कोई भी नहीं है अगर आपके जैसा इस धर्ती पर मिल जाए तो मुझे जरूर बदाएगा कभी-कभी हम जिंदगे में कारते क्या है कुछ गरट कंपेरेजन करने लगते हैं अपनी इंटर्नल चीजों से किसी की इस्टर्नल चीजों से कंपेर करते हैं जो महापाप है किसी की अगर हम कंपेर करते हैं तो किसी की बाहरी चीजों को हम देखते हैं उसने कितना कमाया, क्या क्या करता है, कितनी गाड़ियां है, वो इतना कुछ कर चुका हमने क्यों नहीं किया, और हम अपने अंदर से देखते हैं, कि हमारे अंदर तो इसी क्वाल्टिया ही नहीं है, हम करेंगे क्या, हम लाइफ में कैसे आगे बढ़ेंगे, हम उसके external चीजों के देख रहे हैं हम ये नहीं देख रहे हैं उसने जिंदगे में कितनी ज़्यादा मेहनत की तब उस मौकाम पे पहुचा है और हम क्या कर रहे हैं हमने कोई मेहनत नहीं की और सोच रहे हैं कि वो बहुत ज़्यादा आगे बढ़ चुका है कि आप जिंदगी में हार नहीं मानोगे जब आपके हाथ में पैसा होता है तो आप भोल जाते हो कि आप कौन है जब आपके हाथ में पैसा नहीं होता तो पुरा संसार भोल जाता है कि आप कौन है सफलता का खुशिया मानाना ठीक है लेकिन असाफल तक से सबक सीखना उससे भी ज़्यादा महत्य पूर्ण है यदि आपका जन्म गरीब फैमिली में हुआ है तो यह आपकी गलती नहीं है लेकिन अगर आप गरीब मरते हो तो यह आपकी गलती है बिलगरेट आठी सबसे इंपोर्टेंट बात कहते हैं मैं एक कठिन काम को करने के लिए कोई आलसी इंसान को चुनूगा क्योंकि एक आलसी इंसान उस काम के करने के आसान तरीकों को ढूंड लेगा बिलगरेट कहते हैं सबसे अनबात वो कहते हैं अगर आप जिन्दगी में एक महान पेशावा इंजीनियर बनना चाहते हो नहीं परिच्छा का सुरुआ आप सबसे लास्ट में करो इसे क्या होगा कि आप एमर्जन्सी में काम करोगे और अपना टाइम को भी मानेज करना सीख जाओगे लोग हमेशा बदलाव से डरते हैं जब भिजुली की खोज हुई थी तब भी इंसान डरे थे आज भी डर रहे हैं बिल्गेट सबसे इंपोर्टेंट बात कहते हैं अगर आप जिन्दगी में अच्छा नहीं बन सकते तो कम सकम काम एशा कीजिए कि वह आच्छा दिखे आज के वीडियो में बेस इतना हैं मिलते हैं नेस्ट वीडियो में अब जीत हमारी होगा